जै हिंद प्यारे दोस्तों अगर दोस्तों आप दिल्ली में नोगरी लिना चाहते हैं आप दसवी पास है एटसिल में रिकूर्ट में नोटिस आउट हुआ है जैसा कि आप सबको पता है ये काम करता है भारत सरकार के साथ मिलके दोस्तों तो मिनिस्ट्र आफ एजूकेशन के अंतरगत ये आता है तो वीडियो को पूरा जरूर देखना आज की वीडियो दोस्तों समझेंगे कैसे कैसे क्या प्रोसस रहने वाला है जिसके लिए मैंने डेडिकेटिट एक वीडियो की थी उस बाफी बच्चों के सब आरते इसका सेलेक्शन प्रोसस कैसे रहेगा सेलेक नहीं है ना कोई सेटिफिकेट कोर्स ना कोई टैकनिकल फिल्ड का कोर्स तो आप एलिजिबल रहेंगे सपोर्ड स्टाफ की वेकेंसे आउट हुए जिसमें पच्चेस अजार रुपय प्रमंद के साब साब को सैल नहीं मिलेगी टैंथ विपास मांग गया एज की बात करतो सब्सक्राइबल क्वालिफिकेशन जरूरी नहीं है अगर आपके पास दो साल का एक्स्पिरेंस नहीं है तो आप तब भी अपलाई कर सकते हैं बस यह होता है अगर आपको प्रेफरेंस दी जाएगी इंटर्व्यू में इसके साथ दोस्तों बात करते हैं कब और कहां जाना है तो इसमें एक्जाम तो कोई कंड़क्ट होगा नहीं दोस्तों डिरेक्ट आपका इंटर्व्यू कंड़क्ट होगा अब जिस भी जहां से आप बिलोंग करते हैं जिस भी फिल से आपने पढ़ाई की हुई है आपके साथ उसी चीज के इंटर्व्यू के बारे में पूछ जाएगा जैसे कि सबोस्क्रूर आपने मास्टर्स की है तो आपके सवाल उससे रिलेटिड होंगे आपने ग्रेज़ुचन की है आपने सवाल उस फिल से होंगे current अफेर के कोशंस हो सकते है current events को सकते हैं कुछ भी कोशन पूछी जा सकते हैं दोस्तों तो वह चीज्च आप को प्रिपेर करनी है अच्छी तरीके से तो डेली न्यूज़ पेपर पड़ा कीजिए उसके बारे में आपको तयार रहना है तो सारे फ्रेश मेंगे एंटरेवीज के रिगार्डिंग आपको फोन के थूरू और मेल के थूरू आ जाएंगे तो आपको कनेक्ट रहना अपनी म के थुरू भी और मुबाइल के थुरू भी दोस्तों तो वीडियो के से लिगए आपको मेरे सक्षिन में जुरू बता सकते हैं थेंक्यू समय दोस्तों पूर वोचिंग माई वीडियोज